Hello friends, welcome to Taste in Kitchen twenty four. मैं शगुफ्ता और आज हम हमारे किचन में बनाएंगे बीटरूट के कटलेट्स, चुकंदर के कबाब, जो कि सबको बहुत पसंद आएंगे। बच्चे बड़े सबको बहुत पसंद आएंगे। तो हेल्दी खाना भी खा लेंगे, उनकी हेल्थ भी बनी रहेगी। तो चलिए आज हेल्थ को ध्यान में रखते हुए हमने बनाया है beetroot cutlet. तो इसकी रेसिपी देख लेते हैं हम। बहुत ही इजी है बनाना और ना ही हमें ज़्यादा सामान की ज़रूरत है। तो इसके लिए हम पहले ब्रेड क्रम्स तैयार कर लेते हैं। तो मैंने दो ब्रेड की स्लाइस ले ली है और उसको मैंने मिक्सी जार में पीस लिया था। फिर उसके बाद इसी जार में मैंने सेम जार में मैंने तीन हरी मिर्च डाल दी है, थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया है। इसकी हम चटनी बना लेंगे। थोड़ा सा नमक डाल दिया है और इसको हम पीस लेंगे। जो कटलेट के लिए हमें जिस जिस सामान की ज़रूरत पड़ेगी वो चीज़ें हम पहले बना लेते हैं, तो फिर हमें इतनी बाद में परेशानी नहीं होगी बनाने में। तो फिर उसके लिए हमने कटलेट के लिए मैंने बीटरूट को ग्रेट कर लिया था और हरा धनिया, एक हरी मिर्च काट ली है, दो बॉइल्ड आलू हैं। आप चाहें तो उसे भी ग्रेट कर लें आलू को, लेकिन मैंने हाथ से मैश किया था। आपको जैसे ठीक लगे, इसमें लम्स नहीं रहने चाहिए, अच्छे से आलू फूट जाने चाहिए, बीटरूट और आलू अच्छे से मिक्स हो जाने चाहिए। अब इसमें हम हरा धनिया भी, मिर्ची सब मिक्स करके आलू बीटरूट को बहुत अच्छे से मैश कर लेंगे हम। बच्चों को lunchbox में दें, जैसे कि उनको हम खाना पैक करते हैं तो उसमें हम साइड में ये भी दे सकते हैं कटलेट्स, तो बच्चे बहुत शौक़ से खा लेंगे इसको। इस ऐसे आप उनको बीटरूट खिलाएंगे तो वो बिल्कुल नहीं खाएंगे। तो ये हेल्दी चीज़ें उनको आप इस तरह से कटलेट के रूप में बनाकर दे सकते हैं। फिर इसमें हमने थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर दिया है। आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो ज़्यादा स्पाइसी अगर नहीं खाते हैं बच्चे तो आप उस हिसाब से बनाएं। थोड़ी सी नमक डाल दिया है मैंने इसमें और एक चम्मच मैंने इसमें जीरा पाउडर डाल दिया है और इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा मैंने इसमें ब्रेड क्रम्ब भी डाल दिया है। फिर अब इनके हम कटलेट्स बना लेंगे। बहुत इजीली बन रहे हैं, देखिए कहीं से भी नहीं ये टूट रहे हैं। बहुत आराम से सारे कटलेट्स इसके तैयार हो गए थे। इसी तरह से मैंने बाकी के सारे कटलेट्स बना लिए हैं इसके। और इन एक पैन मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है गैस पे, जिसमें हम इसको सेकेंगे। आप चाहें तो इनको डीप फ्राई कर सकते हैं, लेकिन मैंने डीप फ्राई नहीं किया है, मैंने इनको सिर्फ ऐसे ही सेका है पैन में।
इसके लिए स्लरी तैयार कर लेंगे। मैंने एक चम्मच मैदा ले लिया है, उसमें पानी ऐड कर कर हम स्लरी तैयार करेंगे। इसमें हम कबाब को डिप करेंगे और उसके बाद ब्रेड क्रम्स लगाएंगे। तो ये बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं होनी चाहिए और बहुत थिक भी नहीं होनी चाहिए। तो इसकी कंसिस्टेंसी इतनी रहनी चाहिए जितनी अब हमने ये तैयार किया है। तो इसमें मैदा को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे, लम्ब्स नहीं रहने चाहिए। बस अब और पानी हम ऐड नहीं करेंगे, इतना ही थिक रखना है। स्लरी इसलिए बनाई हमने कि क्योंकि डायरेक्ट ब्रेड क्रम तो चिपकेगा नहीं कटलेट से, तो पहले हम स्लरी में डिप करेंगे इसको, मैदा की स्लरी में। उसके बाद हम ब्रेड क्रम लगाएंगे इसके ऊपर से, वो इस पर स्टिक हो जाएगा अच्छे से। जो एक्स्ट्रा है उसको आप हटा दें, झाड़ दें उस पर से। फिर उसके बाद उसको हम जिस पैन में सेकना है उसमें कटलेट को डालते जाएं आप हाथों हाथ। ब्रेड क्रम लगाना है और डायरेक्ट पैन में डालना है सेकने के लिए। इस तरह से मैंने चार कटलेट पैन में डाल दिए हैं। देखिए कितना अच्छा कलर है इनका। और इनको हम थोड़ा थोड़ा ऑयल डालकर इनको सेक लेंगे। ये सब तैयार हैं कटलेट्स। बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं, बहुत ही अच्छे लगते हैं, बहुत ही healthy snacks है ये। बच्चे हर रोज़ कुछ ना कुछ अलग फरमाइश करते हैं, तो आप इस तरह का कटलेट बनाएं। ये हेल्दी भी है, फास्ट फूड को अवॉइड करते हैं हम बच्चों के लिए, तो कुछ न्यू बनाना है हम बच्चों के लिए, कुछ नया ट्राई करना चाहते हैं तो वेज कटलेट बनाएं, beetroot cutlet बनाएं, तो बच्चों के लिए भी नई नई चीज़ें हो जाएंगी। एक खाना खाकर बच्चे भी बोर हो जाते हैं, तो उन्हें आप नई नई डिशेस बना कर दें। बहुत इजी है बनाना। तो अब सारे कटलेट्स तैयार हो गए थे, हमने उनकी प्लेटिंग कर ली है इस तरह से।
मैंने कटलेट्स हरे धनिए की चटनी के साथ सर्व किए हैं। आप टोमेटो केचप के साथ भी इसे खा सकते हैं, केचप से भी ये बहुत ही अच्छी लगती है। तो आप ट्राई करिएगा मेरी रेसिपी, कमेंट्स में बताइएगा ज़रूर कैसी लगी है ये। और मेरी ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें।